Welcome to Current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस क्लास में हम इकोनॉमिक प्लानिंग से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट्स कवर करने वाले हैं, जिसमें हम Niti Aayog, Planning commission और five year plan से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट्स जो कि एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है उनको हम देखने वाले हैं। इस क्लास से आप लोगों को दो से तीन क्वेश्चन हर एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेंगे, तो आप लोग क्लास को अंत तक जरूर देखें। इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। ये प-, यहाँ पर इकोनॉमिक्स की जो ये सेकंड लास्ट क्लास है, इसके बाद एक और क्लास आएगी, फिर यहाँ पर इकोनॉमिक्स कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद हम वर्ल्ड ज्योग्राफी को कवर करेंगे। आइए आज की शुरुआत करते हैं। देखो यहाँ पर सबसे पहले आर्थिक नियोजन यानी कि इकोनॉमिक प्लानिंग से संबंधित पहले हम इसका इतिहास देखेंगे, फिर कैसे कैसे भारत में यहाँ पर इसका विकास हुआ है इसके बारे में हम देखने वाले हैं, और बाद में हम five year plan को भी समझने वाले हैं। सबसे पहले हम देखते हैं इतिहास। यहाँ पर इकोनॉमिक्स जहाँ पर भारत की है, इसका इतिहास कहाँ से शुरू हुआ है। तो सबसे पहले एम विश्वेश्वरैया ने 1934 में प्लान्ड इकोनॉमी ऑफ इंडिया शीर्षक नाम से एक बुक को प्रकाशित किया था। उसी में इन्होंने five year planning और इकोनॉमिक प्लानिंग से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट्स को दिया था। उसके बाद 1938 में हरिपुरा अधिवेशन होता है कांग्रेस का, जिसकी अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस जो हैं वो करते हैं। और यहाँ पर राष्ट्रीय आयोजन समिति का गठन किया जाता है, राष्ट्रीय आयोजन समिति का गठन किया जाता है और इसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू को बनाया जाता है। नेक्स्ट है 1944 में बम्बई के 8 उद्योगपतियों ने आर्थिक नियोजन के लिए बॉम्बे प्लान को घोषित किया था। कब किया था? 1944 में बम्बई के 8 उद्योगपतियों ने आर्थिक नियोजन के नाम से यहाँ पर बॉम्बे प्लान घोषित किया। इसके बाद 1946 में केसी नियोगी समिति का गठन किया गया है। केसी नियोगी को आप लोगों ने ज़रूर कहीं ना कहीं सुना हो गया। और इनकी सिफारिश पर 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का निर्माण किया जाता है। योजना आयोग का निर्माण जो है 1946 में केसी नियोगी समिति की सिफारिश पर यहाँ पर 15 मार्च 1950 को किया गया है। अब हम देखते हैं योजना आयोग के बारे में। योजना आयोग जो है हमारा, इसकी स्थापना 15 मार्च 1950 को होती है। जो योजना आयोग है इसका गठन मंत्रिमंडलीय प्रस्ताव से यहाँ पर इसकी स्थापना की जाती है। योजना आयोग गैर संवैधानिक है और वैधानिक निकाय नहीं है। यहाँ पर वैधानिक निकाय नहीं है और गैर संवैधानिक है, यानी कि इसका कोई भी जिक्र संविधान में किसी आर्टिकल में नहीं किया गया है। परामर्शदात्री यानी कि एडवाइज़र की भूमिका में योजना आयोग का गठन किया गया था।
योजना आयोग ही पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा तैयार करता है। इसके पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते थे और यहाँ पर पहला जो अध्यक्ष थे वो भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे और अंतिम जो है वो नरेंद्र मोदी जी थे। इसके पहले योजना आयोग के पहले उपाध्यक्ष पहले उपाध्यक्ष हैं गुलजारीलाल नंदा जी और यहाँ पर अंतिम जो हैं वो हैं मोंटेक सिंह अहलूवालिया। यहाँ पर इसके अंतिम उपाध्यक्ष हैं योजना आयोग के। इसमें क्या था कि योजना आयोग में केवल केंद्र सरकार जो है शामिल थी। अब आगे देखेंगे ऐसा क्यों कहा गया है, क्योंकि आगे जो है यहाँ पर राज्यों को भी मौका दिया जाएगा। योजना आयोग में सिर्फ केंद्र सरकार के यहाँ पर मेंबर्स शामिल थे। आगे देखते हैं, अब एक और निकाय है वो है राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि National development council. इसका गठन जो है 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था। इसमें कौन-कौन शामिल था? इसमें केंद्र सरकार शामिल थी, राज्य के मुख्यमंत्री शामिल थे और यूनियन टेरिटरीज़ के प्रशासक जो कि उपराज्यपाल या फिर गवर्नर यहाँ पर शामिल होते थे। पंचवर्षीय योजना के मसौदे को अंतिम स्वीकृति जो है वो राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि National development council ही देता था। पंचवर्षीय योजना के मसौदे को अंतिम स्वीकृति National development council ही देता था। NDC को सर्वोच्च मंत्री परिषद कहा है किसने? तो ये कहा है के संथानम ने। और इनकी ये के संथानम वही है, इनकी सिफारिश पर सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की भी स्थापना बाद में होती है। NDC को सर्वोच्च मंत्रिपरिषद कहा है के संथानम ने। अब हम देखते हैं Niti Aayog के बारे में। जो हमारी Niti Aayog है यहाँ पर इसको बनाया गया है, तो इसमें कौन-कौन शामिल किया गया? NDC के जो मेंबर हैं और योजना आयोग के जो यहाँ पर मेंबर थे इनको इसमें शामिल कर दिया गया। ये लोग आप ये बातें आप लोग को नहीं पता होंगी कि इसमें कौन-कौन शामिल होता है। तो Niti Aayog को लाया गया किसकी जगह पे? योजना आयोग यानी कि Planning commission के स्थान पर Niti Aayog को लाया गया और ये लाया गया था 1 जनवरी 2015 को, जब मोदी जी गवर्नमेंट में आए तब इन्होंने इसको लाया, क्योंकि जो पहले Planning commission था उसमें केंद्र सरकार ही सिर्फ शामिल थी, तो उसको लागू तो राज्यों में किया जाता था और शामिल उसमें सिर्फ केंद्र सरकार थी, तो उसका विरोध भी होता था, इसलिए इसको हटा के Niti Aayog को लाया गया। Niti Aayog का फुल फॉर्म कभी-कभी एग्जाम में पूछता है, वो है national institution for transforming India, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान इसको कहा जाता है। Niti Aayog भी गैर संवैधानिक और गैर वैधानिक संस्था है, क्योंकि इसका भी जिक्र संविधान में कहीं पर नहीं है। मंत्रिमंडलीय प्रस्ताव से इसका गठन भी किया गया है। Niti Aayog भी थिंक टैंक यानी कि एडवाइज़र के रूप में ये कार्य करती है। सहकारी संघवाद सिद्धांत पर बेस्ड है Niti Aayog. ये क्वेश्चन पूछा गया है कि Niti Aayog किस सिद्धांत पर बेस्ड है, तो ये सहकारी संघवाद सिद्धांत पर बेस्ड है, यानी कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म पर Niti Aayog बेस्ड है।
नीति निर्माण में केंद्र और राज्य इसमें दोनों शामिल होते हैं। अब यहाँ पर इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। Niti Aayog के जो अध्यक्ष हैं वो होते हैं प्रधानमंत्री। तो भारत के पहले यहाँ पर जो Niti Aayog जब बना था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी थे, तो पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हो गए। वर्तमान में भी नरेंद्र मोदी जी ही प्रधानमंत्री हैं, तो यही इसके प्रधानमंत्री इस समय भी हैं। Niti Aayog के उपाध्यक्ष एग्जाम में ज़रूर पूछता है, तो पहले उपाध्यक्ष जो थे वो हैं अरविंद पनगड़िया, वर्तमान में इसके उपाध्यक्ष हैं सुमन बेरी। Niti Aayog के CEO भी एग्जाम में पूछता है, मुख्य कार्यकारी अधिकारी, तो पहले थे सिंधु खुल्लर और वर्तमान में CEO हैं बीवीआर सुब्रमण्यम। आगे देखते हैं गवर्निंग काउंसिल। गवर्निंग काउंसिल में जो है राज्य के मुख्यमंत्री, यूटी के यानी कि यूनियन टेरिटरीज़ के प्रशासक और उपराज्यपाल शामिल होते थे। जो Niti Aayog का गवर्निंग काउंसिल है इसमें राज्यों के मुख्यमंत्री, यूनियन टेरिटरीज़ के प्रशासक और उपराज्यपाल शामिल होते हैं। Niti Aayog में और भी मेंबर्स हैं। यहाँ पर कुछ चार जो हैं वो पूर्णकालिक सदस्य हैं यानी कि परमानेंट मेंबर हैं, वो हैं। पहला है वी के सरस्वत, दूसरे हैं रमेश चंद्र, तीसरे हैं वी के पॉल और अभी हाल ही में बनाए गए हैं अरविंद विरमानी। ये नवीनतम अभी इनको बनाया गया है। कुछ यहाँ पर फोर एक्स ऑफिशियो मेंबर होते हैं यानी कि पदेन सदस्य भी इसमें शामिल हैं। वो हैं रक्षा मंत्री जो कि वर्तमान में है राजनाथ सिंह, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन हैं, कृषि मंत्री जो अभी थे नरेंद्र सिंह तोमर, अब ये वहाँ से इन्होंने इस्तीफा दे दिया है तो अभी कृषि मंत्री कोई भी नहीं है। अब यहाँ पर जो उस समय कृषि मंत्री जब आप लोग वीडियो देखेंगे तो जो रहेगा वही इसका आंसर होगा। तो गृह मंत्री यहाँ पर अमित शाह हैं इस समय, तो ये इसमें शामिल हैं। तो यहाँ पर पद आप ध्यान रखें कि कौन सा पद इसमें शामिल होता है और जो उस समय रहता है वही इसका पदेन सदस्य, मतलब जो इस पद पर विराजमान रहेगा वही इसका मेंबर होगा, एक्स ऑफिशियो का मेंबर वही होता है। रक्षा मंत्री हैं, वित्त मंत्री हैं, कृषि मंत्री हैं और गृह मंत्री इसमें शामिल होते हैं। अब हम यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है जैसे कि पंचवर्षीय योजना, इसके बारे में एग्जाम से एग्जाम में क्वेश्चन बहुत आता है, तो ये भी एक बार आप लोग ध्यान से देखिए। पंचवर्षीय योजना यानी कि Five Year Plan, इसको हम आगे एफ वाई पी से डिनोट करने वाले हैं और ये आज़ादी के बाद आया हुआ है। तो यहाँ पर भारत का विकास कौन कौन सी पंचवर्षीय योजनाओं में जो महत्वपूर्ण पॉइंट्स हुए हैं वो सब हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो देखते हैं पहली पंचवर्षीय योजना जो आई हुई है एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक ये चलती है। पहली पंचवर्षीय योजना हेराल्ड मॉडल डोमर मॉडल पर आधारित है। ये क्वेश्चन भी पूछता है, मिलाने को आ जाता है, चार पांच योजना दे देगा और किस मॉडल पर बेस्ड है ये क्वेश्चन पूछ लेता है। तो ये बेस्ड है हेराल्ड डोमर मॉडल पर, ये आधारित है पहली पंचवर्षीय योजना।
यहाँ पर के एन राज ने इसका प्रारूप जो है वो तैयार किया था। के एन राज ने इसका प्रारूप पहली पंचवर्षीय योजना का तैयार किया है। यहाँ पर मुख्य फोकस जो है वो है कृषि और सिंचाई परियोजना पर। कृषि और सिंचाई परियोजना पर यहाँ पर मुख्य फोकस था, क्योंकि भारत नया नया आज़ाद हुआ था तो भारत के पास जो है कृषि के क्षेत्रों में इसको बढ़ावा देने के लिए इसको बनाया गया था। दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक विकास कार्यक्रम यानी कि सी डी पी शुरू किया गया था, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। और यहाँ पर पद का गठन किया गया था एक ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर यानी कि बी डी ओ का पद जो है इसी पंचवर्षीय योजना में गठित किया गया था। नेक्स्ट है बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं, जो कि यहाँ से पूछता है कौन कौन सी यहाँ पर विकसित की गई थी, तो वो हैं दामोदर नदी घाटी परियोजना, भाखड़ा नांगल नदी घाटी परियोजना और हीराकुंड जो है नदी घाटी परियोजना यहाँ पर विकसित की गई थी तीन। और बहुउद्देशीय जो परियोजना है नदी घाटी परियोजना है, इनको आधुनिक भारत का मंदिर भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। और इसी के टाइम पर जब योजना पहली वाली जो पंचवर्षीय योजना चल रही थी तब उन्नीस सौ तिरपन में राष्ट्रीय प्रसार सेवा का भी गठन किया गया था। नेक्स्ट है, और ये क्वेश्चन जो आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं ये कहीं ना कहीं एग्जाम में ज़रूर आए हुए हैं, तो आप लोग ध्यान से देखें। सेकेंड five year plan ये आया हुआ था उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ तक। और जो सेकेंड वाला five year plan है ये बेस्ड था पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित था। पीसी महालनोबिस का जो बर्थडे है वो होता है उनतीस जून को। इसी दिन हम लोग राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाते हैं। जो दूसरा five year plan है वो बेस्ड है पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित है। पीसी महालनोबिस वेस्ट बंगाल के रहने वाले थे और इनका जन्म जब जन्म होता है उनतीस जून को होता है, उस दिन को हम लोग राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाते हैं। दूसरे five year plan में भारी उद्योग पर बल दिया गया, जैसे कि यहाँ पर लौह इस्पात उद्योग खोले गए थे और इंटीग्रल कोच फैक्ट्री की भी स्थापना दूसरे five year plan में हुई थी। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो है ये चेन्नई में इस समय है। तीन यहाँ पर आयरन स्टील प्लांट स्थापित किए गए थे। यहाँ पर जो स्थापित किए गए हैं तीन आयरन स्टील प्लांट, ये एग्जाम में पूछता है। पहला था भिलाई, ये है छत्तीसगढ़ राज्य में और इसमें सहायता किया था सोवियत संघ, उस समय सोवियत संघ था, अब क्या है रूस है, तो इसने यहाँ पर भिलाई जो स्टील प्लांट है इसमें सहायता किया था। दूसरा है राउरकेला, ये उड़ीसा में है और इसमें जर्मनी ने सहायता किया था। तीसरा है दुर्गापुर, दुर्गापुर है वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में, इसमें यूनाइटेड किंगडम ने सहायता की है।
यहाँ पर सीडीपी जो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम जो कार्यक्रम है की समीक्षा के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में बलवंत राय मेहता समिति का निर्माण किया गया था। पिछले वाले में सीडीपी जो कार्यक्रम है वो शुरू हुआ था, तो यहाँ पर जो है उन्नीस सौ सत्तावन में बलवंत राय मेहता समिति का गठन किया गया है इसकी समीक्षा करने के लिए। और यही आगे चलकर जो है अभी आप देखने वाले हैं कि त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की भी यहाँ पर शुरुआत होती है इसी। तो 2 अक्टूबर 1959 में राजस्थान के नागौर से त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत होती है। इन्हीं की सिफारिश पर यहाँ पर इसको शुरू किया जाता है। आगे देखते हैं, 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को डीआरडीओ की स्थापना भी इसी पंचवर्षीय योजना के दौरान होती है। डीआरडीओ क्या है? भारत का डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। अब थर्ड five year plan के बारे में देखते हैं। थर्ड five year plan ये आया हुआ है उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ तक यहाँ पर चलता है। देखो यहाँ पर तीन स्थिति पैदा होती है इस five year plan में। तो क्या होता है, उन्नीस सौ बासठ में चीन जो है भारत पर आक्रमण कर देता है और उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाकिस्तान का युद्ध भी होता है और उन्नीस सौ छप्पन से छाछठ तक, उन्नीस सौ पैंसठ से यहाँ पर छाछठ तक भीषण सूखा पड़ता है। तो इससे भारत में क्या है, अकाल पड़ जाता है। देखो युद्ध भी चल रहा है, चीन ने भी आक्रमण भारत पे किया, पाकिस्तान और भारत का भी युद्ध होता है और भीषण सूखा भी पड़ा है। तो ये हो जाता है five year plan जो तीसरा वाला, ये असफल हो जाता है। अब यहाँ पर जो हमारी अर्थव्यवस्था है वो टेक ऑफ करने की स्थिति में थी। पहले वाले में हम लोग थोड़ा सा उठे, दूसरे में उठे, अब यहाँ से उठने वाले थे, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, चीन ने भारत पर आक्रमण कर दिया और भारत पाकिस्तान का युद्ध भी हो गया, भीषण सूखा भी पड़ा। तो यहाँ पर जो ये जो हो गया ये असफल हो गया। ये क्वेश्चन ये आया हुआ है कि कौन से five year plan को टेक ऑफ स्टेज की स्थिति में था, तो वो था तीसरा five year plan. स्वयं स्फूर्तिवान अवस्था यहाँ पर तीसरे five year plan में थी। सुखमय चक्रवर्ती मॉडल पर ये आधारित था, लेकिन इसको लागू नहीं किया जा सका। यहाँ पर एक स्टील प्लांट जो है लगाया गया है, बोकारो स्टील प्लांट, जो कि झारखंड में है और इसमें रूस ने सहायता किया था। तो तीन तो दूसरे में लगे थे, एक जो थर्ड ईयर में लगा है थर्ड five year plan में, बोकारो स्टील प्लांट जो कि झारखंड में है, इसमें रूस ने सहायता किया है। नेक्स्ट है 1964, 1964 में industrial development bank of India की स्थापना होती है, यानी कि आईडीबीआई बैंक की यहाँ पर स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में होती है। उन्नीस सौ चौंसठ में ही यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया की भी स्थापना होती है। उन्नीस सौ पैंसठ में फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि एफसीआई की स्थापना होती है। फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय खाद्य निगम की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में होती है। देखो यहाँ पर क्या था, खाद्यान्न संकट आया था, तो यहाँ पर फूड क्राइसिस थे, तो इसीलिए इसकी स्थापना की जाती है जिससे जो खाद्य संकट है इसको कवर किया जा सके।
और इसी five year plan में भारत के पहले प्रधानमंत्री की मृत्यु होती है उन्नीस सौ चौंसठ में, यानी कि जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु जो है उन्नीस सौ चौंसठ में थर्ड five year plan चल रहा था तभी होती है। इसके बाद क्या आता है कि कुछ समय के लिए यहाँ पर जो five year plan है इसको रोका जाता है, तो इसको कहते हैं प्लान हॉलीडे। ये हो जाएगा हमारा योजना अवकाश, जो कि तीन वर्ष तक रहता है, 1966 से 67 तक, 1967 से 68 तक और 1968 से 69 तक यहाँ पर योजना अवकाश रहता है। तो तीन वर्षों के लिए यहाँ पर गैपिंग रहती है। इसमें हर साल के लिए अलग से प्लान बनाए जाते हैं, five year plan को रोका जाता है कुछ समय के लिए। 1969 में लीड बैंक योजना की जो है शुरुआत होती है नरीमन समिति की सिफारिश पर। लीड बैंक योजना की जो है शुरुआत 1969 में नरीमन समिति की सिफारिश पर की जाती है। अब जब भारत में खाद्यान्न संकट आया हुआ था तो इसके लिए हरित क्रांति को यहाँ पर अपनाया गया। हरित क्रांति जो है 1966 से 67 तक रही और बाद में यहाँ पर हरित क्रांति जो है आगे बढ़ती चली गई। देखो, हरित क्रांति के जो जनक हैं विश्व में नॉर्मन बोरलॉग हैं और भारत में एम एस स्वामीनाथन हैं। और जो हरित क्रांति जो शब्द है इसको दिया है विलियम गार्ड ने, जो हरित क्रांति शब्द है इसको दिया हुआ है। अब हरित क्रांति से क्या हुआ, हरित क्रांति की जो शुरुआत हुई तो यहाँ पर सबसे पहले गेहूं से इसमें शुरुआत की गई। तो गेहूं की जो फसलें हैं ये अच्छी खासी होने लगीं और इससे सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो हुआ उत्तरी राजस्थान, पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश को हुआ। और यहाँ पर गेहूं की हाई यील्ड वैरायटी लगाई गई, जिससे यहाँ पर किसानों को बहुत फ़ायदा हुआ। लेकिन क्या हुआ, इसमें उर्वरक डाले गए तो क्या हुआ कि जो ज़मीन थी उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। हरित क्रांति कुछ तो फ़ायदेमंद थी भारत के लिए, लेकिन वहाँ की जो ज़मीनें हैं उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, क्योंकि इसमें रासायनिक उर्वरक को ज़्यादा यूज़ किया गया। आप रासायनिक उर्वरक ज़्यादा यूज़ करोगे तो फिर सिंचाई भी चाहिए, तो इस सब चीज़ों से जब हुई तो वहाँ की जो मिट्टी है अब जो है उतना उपजाऊ नहीं रह गई जितना कि पहले थी। लेकिन भारत की उस समय नीड थी कि खाने का भूखा यहाँ पर भुखमरी पड़ी हुई थी, तो, तो करना आवश्यक ही था। उच्च गुणवत्ता वाले बीज यहाँ पर विकसित किए गए और रासायनिक उर्वरक का यूज़ किया गया और सिंचाई जो है इसको यहाँ पर ज़्यादा यूज़ करना किया गया था उस समय। तो उससे क्या हुआ, वहाँ की जो सॉइल है उसकी फर्टिलिटी थोड़ा सा कम हुई। आगे देखते हैं फोर्थ five year plan. जो हमारा फोर्थ five year plan है ये आया हुआ है 1969 से 1974 तक ये रहता है। यहाँ पर ध्येय वाक्य क्या है, स्थिरता के स्थिरता के साथ विकास, यानी कि ग्रोथ विथ स्टेबिलिटी यहाँ पर मुख्य इसका ध्येय था।
और जुलाई 1969 को 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया है। अब ये सब जो बैंकों का राष्ट्रीयकरण है ये सब पिछली वीडियोज़ में हमने कवर किया हुआ है, अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा तो आप लोग वो भी देख लें। जुलाई 1969 में 14 जो बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाता है। 1973 से 74 तक सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम यानी कि DPAP कार्यक्रम जो है ये चलाया जाता है। सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम 1973 से 74 तक चलाया जाता है। 1974 में ही ऑपरेशन स्माइलिंग बुद्धा के तहत भारत में पहला परमाणु परीक्षण पोखरण राजस्थान में किया जाता है, आप लोग जानते ही होंगे। परिवार नियोजन कार्यक्रम भी चौथे five year plan में शुरू किया जाता है। इसमें लोगों की नसबंदी जो है पकड़ पकड़ कर के की जाती है। यहाँ पर परिवार नियोजन कार्यक्रम चौथी पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था। जो हमारा चौथा पंचवर्षीय योजना है इसका प्रारूप जो गाडगिल ने तैयार किया था, इन्होंने इसका प्रारूप जो है तैयार किया था। अब हम देखते हैं फिफ्थ five year plan के बारे में। फिफ्थ five year plan जो है हमारा पांचवा पंचवर्षीय योजना जो है 1974 से 78 तक आई हुई है, 1974 से 78 तक आई है और ये बेस्ड थी डीपी धर मॉडल पर। पांचवी पंचवर्षीय योजना डीपी धर मॉडल पर बेस्ड थी। जो पांचवी पंचवर्षीय योजना है एकमात्र ऐसी पंचवर्षीय योजना है जो समय से पहले समाप्त हो गई थी, क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट चेंज हो गई थी, इसीलिए ये समय से पहले पाँच वर्ष चलती थी तो ये पहले ही समाप्त हो गई थी। हुआ ये था कि 1978 में जनता पार्टी की सरकार बन गई और यहाँ पर जो पीएम बने मोरारजी देसाई, इन्होंने इस योजना को समाप्त कर दिया। इन्होंने कहा कि अब गवर्नमेंट चेंज हुई है तो ये पुरानी जो सरकार थी उसकी योजना को आगे नहीं बढ़ाएंगे, तो ये जो है इसको बंद कर देते हैं five year plan को, और कहते हैं कि हर साल के लिए अलग से प्लानिंग की जाएगी। यहाँ पर गरीबी उन्मूलन के साथ विकास इसके मुख्य उद्देश्य थे। आत्मनिर्भरता भी यहाँ पर उद्देश्य रखा गया था। 1974 में न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। 1974 में न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम की शुरुआत हुई है। 2 अक्टूबर 1975 में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना की जाती है, यानी कि rrb की स्थापना जो है 2 अक्टूबर 1975 में की जाती है। जो पंच पांचवी पंचवर्षीय योजना है यहाँ पर काम के बदले अनाज जो यहाँ पर देने का जो पांचवी पंचवर्षीय योजना तो हो गई यहाँ पर, फिर यहाँ पर शुरू होता है 1977 से 78 तक काम के बदले अनाज जो है वो दिया जा रहा था। अब आगे देखते हैं रोलिंग प्लान जो कि अनवरत योजना है, इसको कहा जाता है अनवरत योजना है, यानी कि रोलिंग प्लान आया हुआ था क्योंकि five year plan तो बंद हो गया था, तो इसके लिए अनवरत योजना आई 1978 से 79 तक और 1979 से 80 तक, दो साल के लिए यहाँ पर रोलिंग प्लान आया था। और इसमें वार्षिक योजना थी, इसमें वार्षिक प्लानिंग की जाती थी, उसी के हिसाब से यहाँ पर कार्य होता था। जो रोलिंग प्लान है इसका प्रतिपादक जो है गुन्नार मिर्डाल ने किया है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है कि रोलिंग प्लान किसने दिया है, तो ये गुन्नार मिर्डाल ने दिया है। इनकी एक बुक है, फेमस बुक है एशियन ड्रामा, इनकी बुक है गुन्नार मिर्डाल की। नेक्स्ट है सिक्स five year plan, जो हमारा सिक्स five year plan है ये आया हुआ है 1980 में, 80 से 85 तक, 1980 से 85 तक छठी जो पंचवर्षीय योजना है आई थी। यहाँ पर जो है फिर से कांग्रेस की सरकार बन जाती है तो ये फिर से इसको चालू कर देती है। यहाँ पर आगत निर्गत मॉडल पर ये बेस्ड थी, यानी कि इनपुट आउटपुट मॉडल पर छठी पंचवर्षीय योजना बेस्ड थी, यानी कि यहाँ पर रोजगार सृजन और गरीबी उन्मूलन का यहाँ पर लक्ष्य रखा गया था। जो यहाँ पर 2400 कैलोरी ग्रामीण क्षेत्र के लिए और 2100 कैलोरी शहरी क्षेत्र के लिए यहाँ पर जो है कैलोरी होनी चाहिए। अगर इतनी नहीं होती तो इसके नीचे गरीब होगा वो। ये सब यहाँ पर छठी पंचवर्षीय योजना में ही डिसाइड किया गया था। ये सब जो है पिछली क्लासेस में हमने जो गरीबी वाली है उसमें डिस्कस किया है, तो आप लोग अच्छे से उसको देख लें। 1980 में यहाँ पर छः बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाता है। 1982 में नाबार्ड की स्थापना होती है और एग्जिम बैंक की भी स्थापना होती है। ये सब भी पिछले क्लासेस में कवर किया है, लेकिन यहाँ पर जो पूरा टाइमलाइन से चल रहा है तो यहाँ पर इनको कवर करे ले रहे हैं। आगे देखते हैं रोज़गार जो मानक वर्ष है यहाँ पर रोज़गार के लिए एक वर्ष में 273 दिन होना चाहिए और एक दिन में 8 घंटे यहाँ पर रोज़गार मिलना चाहिए। 5 वर्ष को ध्यान में रखकर नीतिगत विकास करने का, 15 वर्ष को ध्यान में रखकर यहाँ पर नीतिगत विकास करने का लक्ष्य रखा गया था। अब हम देखते हैं सातवीं पंचवर्षीय योजना, सेवेंथ five year plan, जो कि आया हुआ है 1985 से 90 तक। यहाँ पर एक नारा दिया गया था, रोटी रोजी रोटी उत्पादकता, यानी कि भोजन, काम और उत्पादकता, यहाँ पर नारे ये दिए गए थे। सातवीं पंचवर्षीय योजना से निजी क्षेत्रों को वरीयता दिया जाना स्टार्ट हो गया था। 1986 में स्पीड पोस्ट की शुरुआत हुई थी सातवीं पंचवर्षीय योजना में। नेक्स्ट है 1987 में, 1987 में ट्राइफेड की स्थापना हुई। ट्राइफेड वही संस्थान है जो जनजातीय क्षेत्रों के उत्पादों को बेचने के लिए बाजार की व्यवस्था करने वाली जो है संस्था है, इसको ट्राइफेड कहा जाता है। जनजातीय क्षेत्रों के उत्पादकों को बेचने के लिए बाजार की व्यवस्था करने वाली संस्था है ट्राइफेड। इसका फुल फॉर्म है यहाँ पर जनजातीय सहकारी विपणन संघ, इसको कहा जाता है। 1988 में सेबी की स्थापना होती है। 1985 में इंदिरा आवास योजना जो है शुरू किया जाता है। अब इसका नाम चेंज हो गया है, अब इसका नाम है पीएम आवास योजना, इसको कहा जाता है। अब पहले इसका नाम 1985 में शुरू की गई थी इंदिरा आवास योजना। इसमें गरीबों को यहाँ पर मुफ्त में हाउस प्रोवाइड किए जाते हैं। नेक्स्ट है जो योजना अवकाश है, इसके बाद क्या है कि योजना अवकाश आता है। ये आया है 1990 से 91 तक और 1991 से 92 तक। ये कब आया? तो यहाँ पर जो प्रधानमंत्री थे, थे वो थे नरसिम्हा राव और वित्त मंत्री थे मनमोहन सिंह। यहाँ पर वित्त मंत्री थे, क्योंकि इस समय जो योजना अवकाश इसलिए लाया गया था क्योंकि विदेशी मुद्रा भंडार का यहाँ पर संकट आ गया था, तो इसलिए योजना अवकाश आया, तो यहाँ पर Five Year Plan को रोका गया।
तो यहाँ पर एलपीजी जो नीति है इसको अपनाया गया। एल फॉर लिबरलाइजेशन यानी कि उदारीकरण, पी फॉर प्राइवेटाइजेशन निजीकरण, जी फॉर ग्लोबलाइजेशन वैश्वीकरण यहाँ पर अपनाया गया और इकोनॉमी को ओपन कर दिया गया। भारत की इकोनॉमी जो है अब ओपन इकोनॉमी हो गई। इसको अपना के यहाँ पर जो है संकट जो विदेशी मुद्रा का है इसको कम किया गया। जो हमारा ये योजना अवकाश है, जो सातवीं पंचवर्षीय योजना है, यहाँ पर जो योजना अवकाश आया हुआ है राव सिंह सुधार मॉडल के नाम से इसको जाना जाता है। राव सिंह मॉडल पर ये बेस्ड है। राव माने नरसिम्हा राव, सिंह यानी कि मनमोहन सिंह मॉडल पर ये बेस्ड है। इसी के बाद यहाँ पर भारत में एलपीजी लागू हो गई थी। एलपीजी जो नीति है इसको हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे विविध में, तो आप लोग ध्यान से देखें। एट्थ पंचवर्षीय योजना यानी कि एट्थ five year plan ये आया है उन्नीस सौ बानबे से सत्तानबे तक। यहाँ पर ह्यूमन डेवलपमेंट जो इंडेक्स है उन्नीस सौ नब्बे में आया था, इसकी स्थापना की गई थी और इसकी स्थापना जो है UNDP United Nation Development Programme के द्वारा की जाती है। तो आठवीं पंचवर्षीय योजना में मानव संसाधन विकास जो कार्यक्रम है इसको शुरू किया गया था। आठवीं पंचवर्षीय योजना जॉन मिलर मॉडल पर बेस्ड थी। अब यहाँ पर जो मानव है इसको संसाधन के रूप में विकसित किया जाएगा और इसका विकास किया जाएगा, इसी पर अब आगे भी चर्चा होगी। आठवीं पंचवर्षीय योजना में ही तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानबे आता है और ये पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है, आप लोग जानते ही होंगे। इसको भी पॉलिटी की क्लास में बहुत अच्छे से डिस्कस किया गया, तो आप लोग वो भी देखें क्योंकि पॉलिटी जो है कंप्लीट हो चुकी है। एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानबे को डब्ल्यूटीओ यानी कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना होती है और इसका भारत जो है इसका संस्थापक सदस्य बनता है। एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानबे को डब्ल्यूटीओ की स्थापना होती है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है। उन्नीस सौ पंचानबे में मिड डे मील योजना की शुरुआत होती है और उन्नीस सौ तिरानबे में पीएम रोजगार योजना भी शुरू होती है। यहाँ पर ऊर्जा पर सर्वाधिक व्यय होता है आठवीं पंचवर्षीय योजना में। अब देखते हैं नवीं पंचवर्षीय योजना यानी कि नाइन्थ five year plan हमारा आया हुआ है उन्नीस सौ सत्तानबे से दो हज़ार दो तक। यहाँ पर उन्नीस सौ अट्ठानबे में भारत में जो है दूसरा परमाणु परीक्षण जो है करता है और यहाँ पर नाम दिया जाता है ऑपरेशन शक्ति के तहत भारत दूसरा परमाणु परीक्षण करता है। कहाँ करता है? पोखरण राजस्थान में होता है इसका और एपीजे अब्दुल कलाम यहाँ पर परमाणु परीक्षण करते हैं ऑपरेशन शक्ति के तहत। तो जब भारत यहाँ पर परमाणु परीक्षण कर लेता है तो भारत जो है दुश्मनों से तो घिरा ही हुआ था, पाकिस्तान पहले ही डेवलप कर चुका था परमाणु और चीन के पास भी था, तो यहाँ पर आवश्यकता हो जाती है कि यहाँ पर भारत जो है प्रदर्शन करे कि इसके पास भी परमाणु है। तो यहाँ पर जो चीन है, जो अमेरिका है, ये भारत से दूरियाँ बना लेता है और सारे रिश्ते ख़त्म कर देता है। और जब कारगिल युद्ध होता है तो अमेरिका जो है ये हेल्प करता है पाकिस्तान की, लेकिन कुछ नहीं कर पाता। लेकिन अब परिस्थितियाँ देखिए कि फिर से चेंज हो गई हैं, अमेरिका अब भारत के साथ में आ गया है। उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल युद्ध होता है जिसमें भारत पाकिस्तान को बहुत बुरी तरीके से हरा देता है। सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत दो हज़ार में की जाती है।
और यहाँ पर जो ध्येय वाक्य है नौवीं पंचवर्षीय योजना का वो है न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास, इसका ध्येय वाक्य था। पीएम ग्राम सड़क योजना की शुरुआत नौवीं पंचवर्षीय योजना में होती है और कब होती है? 25 दिसंबर 2000 को यहाँ पर इसकी शुरुआत होती है पीएम प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की। यहाँ पर बारहमासी सड़कों का विकास जो है ये उद्देश्य था कि जो सड़कें बनाई जाएं वो बारह मास चलें। तो 25 दिसंबर को क्या होता है आप लोग जानते ही होंगे, सुशासन दिवस अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है। और जो ये पीएम ग्राम सड़क योजना है ये भी अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पर ही शुरू हुई थी। आगे देखते हैं दसवां five year plan यानी कि टेंथ five year plan जो हमारा है ये आया है 2002 से 2007 तक। यहाँ पर इंक्लूसिव डेवलपमेंट यानी कि समावेशी विकास करने का लक्ष्य रखा गया था। इसके तहत सबका साथ सबका विकास करने का यहाँ पर लक्ष्य था। नरेगा की स्थापना यहाँ पर 2005 में होती है और इसको लागू 2006 में किया जाता है। यहाँ पर लक्ष्य रखा जाता है कि वन क्षेत्र कवर जो है ये 33% रखा गया था और अभी भी ये 33% ही है कि वन क्षेत्र जो है पूरे क्षेत्रफल का इसको 33% किया जाए। नेक्स्ट है दसवां ग्यारहवां five year plan जो कि 2007 से 2012 तक रहा और यहाँ पर प्रधानमंत्री जो थे वो थे मनमोहन सिंह। यहाँ पर तीव्र और समावेशी विकास का लक्ष्य था। भारत की जीडीपी में लगभग 8% की वृद्धि हुई जो कि सभी पंच, जो पंचवर्षीय योजनाएं हैं इसमें सर्वाधिक थी। 8% की वृद्धि हुई कौन से ईयर में? जो ग्यारहवां पंचवर्षीय योजना है इसमें 8% की वृद्धि हुई और ये सभी पंचवर्षीय योजनाओं में सर्वाधिक है जीडीपी ग्रोथ की। शिक्षा का अधिकार अधिनियम एक्ट जो है 2009 में आया, यानी कि आरटीई एक्ट 2009 ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में आया था, जिसको लागू किया गया था 1 अप्रैल 2010 को आरटीई एक्ट को लागू किया गया था। अनिवार्य शिक्षा, प्रारंभिक शिक्षा देने का यहाँ पर प्रावधान था और इसको आर्टिकल 21 में 21 ए में इसको शामिल किया गया है। 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा इसको लागू किया गया था। नेक्स्ट है बारहवां five year plan यानी कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना 2012 से 2017 तक इसका टाइम पीरियड था, लेकिन बीच में गवर्नमेंट चेंज होती है और ये बंद भी होता है। यहाँ पर तीव्र, सतत, धारणीय और समावेशी विकास करने का लक्ष्य है। रैपिड सस्टेनेबल इंक्लूसिव डेवलपमेंट का यहाँ पर लक्ष्य रखा गया है। सस्टेनेबल क्या है? यानी कि पर्यावरण को ध्यान में रखकर विकास करना, यही हमारा सस्टेनेबल है। और एसडीजी गोल जो हैं ये निर्धारित किए गए हैं 2015 से 2030 तक, इनको लक्ष्यों को हासिल करने का यहाँ पर लक्ष्य रखा गया है। और एसडीजी गोल जो है वो 17 हमारे हैं। पहला वाला poverty से संबंधित है यानी कि गरीबी से।
यहाँ पर जो टारगेट था वो आठ परसेंट वृद्धि दर का यहाँ पर रखा गया था। कृषि क्षेत्र में वृद्धि का जो है चार परसेंट था, विनिर्माण का यहाँ पर दस परसेंट था। ये जो पॉइंट्स हैं ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये लास्ट पंचवर्षीय योजना है, यहाँ से भी क्वेश्चन जो है पूछ लेता है। वृद्धि दर का जो लक्ष्य था वो आठ परसेंट था, कृषि में चार परसेंट की वृद्धि का लक्ष्य था, विनिर्माण क्षेत्र में दस परसेंट की वृद्धि का लक्ष्य था। यहाँ पर टारगेट था गरीबी को पाँच वर्ष में दस परसेंट कम करना, यानी कि प्रतिवर्ष दो परसेंट की कमी करना यहाँ पर टारगेट रखा गया था। प्रजनन दर जो है उसको दो पॉइंट एक परसेंट करने का लक्ष्य था, यानी कि प्रोडक्टिव रेट जो है उसको कम करने का लक्ष्य यहाँ पर रखा गया था टू पॉइंट वन का, यानी कि प्रतिस्थापन दर रिप्लेसमेंट रेट यहाँ पर दो पॉइंट एक करने का लक्ष्य था। यानी कि दो का मतलब क्या है, हम दो हमारे दो, यानी कि हम दो लोग हैं हमारे दो बच्चे ही होंगे। ये यहाँ पर प्रजनन दर जो है टू पॉइंट वन का लक्ष्य रखा गया था। नेक्स्ट है शिशु मृत्यु दर, यहाँ पर आई एम आर जो है शिशु मृत्यु दर है, इसका जो लक्ष्य था वो था पच्चीस अपॉन एक हज़ार, यानी कि जीवित जन्म एक हज़ार जो बच्चे हैं इसमें सिर्फ पच्चीस लोगों की मृत्यु और हज़ार जो है इसमें इसमें जो है जीवित रह जाएं। मातृ मृत्यु दर एम एम आर जो यहाँ पर है इसमें एक सौ अपॉन एक लाख जो है जीवित शिशु दर जो है इसका लक्ष्य रखा गया था। मतलब एक लाख अगर बच्चे जन्म लेते हैं तो उसमें सौ जो माता हैं इनकी सिर्फ मृत्यु हो और इनको बचाया जा सके, क्योंकि भारत में पहले ये बहुत ज़्यादा कि माताएं जब बच्चे होते थे तो मर जाती थी, तो इसका लक्ष्य था कि एक लाख पर सौ माताओं की ही सिर्फ मृत्यु हो और इनको बचाया जा सके। और यहाँ पर शिशु जो मृत्यु दर था इसमें पच्चीस की ही सिर्फ हज़ार बच्चों में जो है पच्चीस बच्चों की ही मृत्यु हो और सबको बचा लिया जाए, ये लक्ष्य था, क्योंकि भारत में ये सब पहले बहुत गड़बड़ ज़्यादा था। इस योजना का सर्वाधिक जो व्यय है सामाजिक और सामुदायिक सेवा में लगाया गया था। तो आई होप आप लोग को ये समझ में आया होगा। और इसके बाद अभी एक क्लास और बचेगी इकोनॉमिक्स की, जिससे ये इकोनॉमिक्स जो है कंप्लीट हो जाएगी। अगर आप लोग को कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा। आप लोग चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आगे भी क्लासेस जो हैं यहाँ पर कंप्लीट जीएस आप लोगों को करा सकूँ। आप लोग अपने दोस्तों को भी शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें। धन्यवाद। जय हिंद।